हेलो एवरीवन, मैं Gayatri how to make by Gayatri में आप सभी का स्वागत करती हूँ। और आज हम बना रहे हैं bharwa parwal की सब्जी। बहुत ही टेस्टी लगती है, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बन के तैयार है masaledar bharva parwal बहुत ही ईजी है बनाना। तो यहाँ पर देखिए मैंने लिए हैं ढाई सौ ग्राम परवल, ये ताज़ा परवल है और इनको हम छील लेते हैं धो के और इनको छील लेते हैं, छिलका उतार लेते हैं। तो चलिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, रेसिपी को देखते देखते अगर रेसिपी अच्छी लग रही है तो अपने फ्रेंड्स फैमिली में शेयर भी कर दीजिएगा। यहाँ पर ये इसको छीलना थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है क्योंकि कड़क होते हैं इसके छिलके, तो इसलिए इजीली नहीं छीलते हैं, लेकिन छिल जाते हैं। धीरे धीरे करके आप छीलेंगे छिल जाएंगे। यहाँ पर देखिए इस तरह से छील लेते हैं सबको और सारी परवल के छिलके मैंने निकाल लिए हैं देखिए इस तरीके से। तो बस इसमें से कुछ परवल जो है रहती है, अगर पकी रहती है तो उसको आप उसके बीज निकाल लीजिए इस तरीके से। देखिए अंदर से ये पकी निकलती है, तो इसके बीज जो रहते हैं ना वो कड़क होते हैं, तो सब्जी का टेस्ट बिगाड़ते हैं, इसलिए इसको निकाल दीजिएगा। और आप चाहो तो जैसे करेले का मसाला हम पीस के बनाते हैं ना, उस तरह से इसके मस इसके जो स्टफिंग अंदर की जो गूदा निकला है ना उसकी भी स्टफिंग करके आप बना सकते हो। लेकिन यहाँ पर मैं गूदा जो है उसको निकाल दूँगी और जो सॉफ्ट वाला गूदा है ना उसको रहने दूँगी। तो यहाँ पर मैंने सारे परवल को इस तरह से चीरा लगा लिया है और अब इसमें मसाला डालने के लिए मसाले तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर हल्दी पाउडर लिया half teaspoon, coriander powder two teaspoon और red chilli powder three teaspoon, garam masala half teaspoon और यहाँ पर लेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो बस इन सबको डाल के अच्छे से मिक्स करके और स्टफिंग तैयार हो चुका है। तो बस इसको हम परवल में स्टफ़ करेंगे। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से मैंने आया था कि अगर आप गूदा ले रहे हैं, जो पका गूदा है उसको ले रहे हैं, तो उसको थोड़ा पीस लीजिएगा दरदरा, उसके बाद इसको मसाले में करिएगा और उसके बाद स्टफिंग करिएगा। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से हम सब मसाले की स्टफिंग कर लेते हैं। और यहाँ पर मैंने तेल डाल दिया है पैन में, तेल गर्म हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर एक बड़ा साइज़ का ऑनियन चॉप करा है मैंने, तो इसको डाल देते हैं। बिल्कुल बारीक चॉप करना है ऑनियन को। और उसको डालने के बाद इसमें डाल देती हूँ मैं परवल जो भरवा करके रखे हमने, इन सबको डाल के इस तरीके से। और इसको हम जो एक्स्ट्रा मसाला बचा था ना उसको भी डाल देंगे। तो इसको मसाले को डालने के बाद इसको हम ढक देंगे, इसको मिक्स नहीं करना है। यहाँ पर इसको ढक दिया है मैंने और ढकने के बाद इसको कुछ सेकंड बाद देखा है तो इस तरह से थोड़ा सॉफ्ट हो गया था ये। तो उसके बाद इसको हम मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद ज़रूरत के हिसाब से इसमें हम पानी ऐड कर देंगे ताकि मसाला भी अच्छे से भून जाए और हमारी जो परवल है ना वो भी काफ़ी अच्छे से पक जाती है। यहाँ पर देखिए मैंने हाफ कप के आसपास पानी डाला है, ढक के इसको पकने देते हैं और इसको हम देखेंगे पंद्रह बीस मिनट बाद। तो ये हमारे जो परवल है ना वो काफ़ी अच्छे से तैयार हो चुके हैं, एकदम सॉफ्ट हो चुके हैं, पक गए हैं, मसाला भी काफ़ी अच्छे से भून चुका है और यहाँ पर ये परवल की सब्ज़ी बनके तैयार है। आप लोग को मेरी रेसिपी कैसी लगी भरवा परवल की कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलती इस तरह की रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय। रेसिपी अच्छी लगी तो शेयर कर दीजिएगा।